नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रविंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel gyan sagar। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आंखों में जलन, आंखों में खुजली और आंखों में दर्द होने जैसी समस्याओं के बारे में। दोस्तों, आंखों में जलन का मतलब होता है आंखों में जलने जैसा कुछ अनुभव होना या फिर आंखों में उत्तेजना का एहसास होना। इस स्थिति में रोगी को आंखों में खुजली होती है, आंसू आते हैं या कीचड़ आता है या फिर आंखों में अन्य डिस्चार्ज होने जैसी समस्या होने लगती है, यानी आंखों में पानी आने लगता है। ज़्यादातर स्थिति खतरनाक नहीं होती है, हानि रहित होती है, लेकिन फिर भी इसका हमें सावधानी इसमें रखनी चाहिए। हालांकि कुछ ऐसी स्थितियां भी होती हैं जो किसी गंभीर समस्या का संकेत देती हैं। कुछ लोगों में सिर्फ आंखों में जलन की ही समस्या होती है, जबकि कुछ लोगों में बहुत सारे अन्य लक्षण भी महसूस होते हैं, जैसा कि आंखें लाल हो जाती है, आंखों में पानी लगातार आने लगता है, आंखों में दर्द होने लगता है, आंखों में सूजन आ जाती है या फिर आंखों के आसपास दर्द और खुजली होने लगती है। दोस्तों, ज़्यादातर मामले हमारे पर्यावरण यानी वातावरण के कारण आंखों में जलन पैदा करते हैं। लगभग सभी मामलों में जलती हुई आंखें एक अलग ही समस्या के लक्षण के तौर पे सामने आती हैं। दोस्तों, आंखों में जलन, दर्द और सूजन और खुजली के बारे में हम आपको अधिक विस्तार से बताएं और उनके उपाय बताएं, उससे पहले हम जानेंगे कि आंखों में जलन होने के लक्षण हमें क्या दिखाई देते हैं। दोस्तों, कुछ लक्षण हैं जिनके द्वारा हम आसानी से समझ सकते हैं आंखों की समस्याओं को। जलन के साथ आंखों में दर्द होने लगता है, आंखों में पीड़ा यानी तकलीफ़ होने लगती है, लालिमा आंखों में आ जाती है यानी आंखें लाल हो जाती हैं, ध्यान लगाने में हमें परेशानी होती है यानी एकाग्रचित्तता नहीं कर सकते हैं, आंखें सूखी हो जाती हैं, ड्राई हो जाती हैं या फिर गीली हो जाती हैं। इसके अलावा धुंधला दिखाई देने लगता है या फिर दोहरा दिखाई देने लगता है यानी डबल दिखाई देने लगता है। रोशनी के प्रति संवेदनशीलता बढ़ जाती है, आंखों में खुजली होने लगती है, नाक और गले में बलगम जमने लगता है, कई बार छींकें भी बहुत अधिक आने लगती हैं, आंखों में खून जैसा दिखने लगता है या फिर देखने में दृष्टि जो है कमज़ोर होने लगती है। इसके अलावा चमकती रोशनी दिखाई पड़ती है या कई बार अधिक रोशनी में प्रॉब्लम हमें सामने आती है। दोस्तों, ये लक्षण जीवन की गुणवत्ता में कमी कर देते हैं। अगर आप देर रात तक जागते हैं और घंटों तक आप कोई लगातार काम करते हैं तो ये समस्या और ज़्यादा बिगड़ जाती है। या फिर आप लगातार मोबाइल स्क्रीन का यूज़ करते हैं या टीवी देखते हैं तब भी आंखों की समस्या और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके लिए आपको पर्याप्त नींद लेने चाहिए। इसके अलावा भरपूर पोषण पोषण आपको मिलना चाहिए आंखों को। इसके ठीक विपरीत नींद में कमी होने से आंखों के संबंधित तकलीफ़ें बार-बार होने लगती हैं।
तो दोस्तों, अभी हमने आपको बताया कि लक्षण क्या हैं। अब हम बताएंगे कि आंखों में जलन, आंखों में दर्द और खुजली के मुख्य कारण क्या होते हैं। दोस्तों, रोज़ाना धूल, मिट्टी, गर्मी, तेज़ हवा और सूरज की सीधी रोशनी आंखों के संपर्क में आने लगती है, जिससे कि आँखों पर बुरा इफ़ेक्ट पड़ता है और आंखों को एक प्रकार से चोट लगती है और वे घायल हो जाती हैं। इसके अलावा सीधे तौर पर कोई रसायन के संपर्क में अगर आंखें आ जाती हैं तो उससे भी बहुत नुकसान पहुंचता है। कुछ ध्यान देने वाली बात है, रसायन हो सकता है जैसे साबुन और शैम्पू के झाग, परफ्यूम, डिओड्रेंट या कोई कीटनाशक या स्विमिंग पूल के क्लोरीन युक्त पानी या सिगरेट का धुआं। ये कुछ चीज़ें हैं जिनके संपर्क में आंखें आने आ, आती हैं तो आंखों में दर्द, खुजली और परेशानी होने लगती है। दोस्तों, इसके अलावा एलर्जी के कारण भी ऐसा होता है। आंखों में एलर्जी हो जाने की सबसे आसान पहचान आंखों में खुजली होती है। ये खुजली नाक, गले, फेफड़े या फिर स्किन आदि में भी हो सकती है। छींक आना और आंखों में जलन होना अक्सर एक साथ होता है। दोस्तों, इसके अलावा आंखों पर जोर देना, इसके कारण भी आंखों में समस्या होती है। जब आंख में जलन पैदा करने का सबसे सामान्य कारण यही है कि व्यक्ति किसी न किसी वक्त में या किसी न किसी काम के कारण आंखों पर जोर डालता है। ज़्यादातर लंबे समय तक मोबाइल स्क्रीन पर ध्यान रखता है, टीवी देखता है या बहुत लंबे टाइम तक बुक्स वगैरह पढ़ता है, जिससे आंखों पर जोर पड़ता है। दोस्तों, इसके अलावा आंखों में अगर पहले से कोई रोग है या कोई संक्रमण हो गया है तब भी आंखों की समस्या सामने आती है। दोस्तों, इसके अलावा कुछ और भी कारण हैं, जैसे है कॉन्टैक्ट लेंस जो होता है उसको साफ़ नहीं करते हैं, जिसके कारण आंखों में प्रॉब्लम होती है, या फिर लेंस के जो नंबर है वह चेंज हो गए हैं, उसके कारण भी आंखों में प्रॉब्लम होने लगती है। या फिर कुछ दवाइयाँ का इस्तेमाल आप कर रहे हैं और वह दवाइयाँ अगर साइड इफ़ेक्ट करती हैं तो भी आंखों की तकलीफ़ हमें होने लगती है। उम्र के साथ साथ भी आंखों में प्रॉब्लम होने लगती है। आंसू का उत्पादन या तो कम हो जाता है या बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तेज़ रोशनी अगर आंखों पे पड़ती हैं तो आंखों में प्रॉब्लम होने लग जाती है, आंखें शुष्क हो जाती हैं। तो दोस्तों, आज हमने बताया कि आंखों की जो समस्या है उसके मुख्य कारण क्या हैं और अगर आंखों में समस्या होती है तो उसके लक्षण हमें क्या दिखाई देते हैं। दोस्तों, अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ घरेलू उपाय जिनके कारण आप आंखों को स्वस्थ रख सकते हैं और आंखों में जो इस तरह की प्रॉब्लम है, समस्याएं हैं, उनका आसानी से आप निजात पा सकते हैं। दोस्तों, यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और जो इस रोग से परेशान हैं उस तक यह वीडियो ज़रूर पहुंचाएं, यानी इस वीडियो को शेयर करें अधिक से अधिक। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। धन्यवाद दोस्तों।